नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। केंद्र सरकार कट्टरपंथी Jihadi आतंकवादी समूह के खिलाफ Action में है। राष्ट्रीय जांच एजेंसी के ने कट्टरपंथी Jihadi आतंकवादी समूह का भांडाफोड़ किया है। एनआईए दक्षिण भारत में कई स्थानों पर छापेमारी कर रही है। फिलहाल दक्षिण भारत में 19 स्थानों पर छापेमारी चल रही है। आज सुबह से ही छापेमारी चल रही है। आतंकवाद रोधी एजेंसी राज्य पुलिस बलों के साथ निकट समन्वय में ये छापेमारी कर रही है। घटनाक्रम से जुड़े सूत्रों ने कुछ परिचालन कारणों से सटीक स्थान और Jihadi समूह के बारे में जानकारी साझा नहीं की है। एनआईए द्वारा जिन 19 स्थानों की तलाशी ली जा रही है, उनमें से अधिकांश Jihadi समूह से जुड़े संदिग्धों से जुड़े हैं। घटनाक्रम से जुड़े सूत्रों ने कुछ कारणों से सटीक स्थान और Jihadi समूह के बारे में जानकारी साझा नहीं की। सूत्रों से मिले इनपुट के अनुसार कहा कि आतंकवादी समूह भारत विरोधी गतिविधियों में लिप्त है और उसने हमलों की योजना बनाना, युवाओं की भर्ती कराना सीख लिया है। लश्कर ए तैयबा के आतंकवादी द्वारा कैदियों को कट्टरपंथी बनाने की जांच के तहत एनआईए ने बेंगलुरु, कर्नाटका में कई स्थानों पर छापेमारी की। मामले में चल रही जांच के हिस्से के रूप में 13 दिसंबर को एनआईए द्वारा छह स्थानों की बड़े पैमाने पर तलाशी ली गई थी, जिसमें चार आरोपियों के घर भी शामिल थे, जिनमें से एक लापता है। दो अन्य संदिग्धों की संपत्तियों की भी तलाशी ली गई। छापेमारी में एनआईए की टीमों ने मोहम्मद उमर, मोहम्मद फैसल रब्बानी, तनवीर अहमद, मोहम्मद फारूक और भगोड़े जुनैद अहमद के आवासों पर की गई छापेमारी के दौरान कई डिजिटल डिवाइस, विभिन्न आपत्तिजनक दस्तावेज और सात दशमलव तीन लाख रुपए की नकदी जब्त की है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।